अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम Aatika Malik है और एक बार फिर से आप सबका खुशामदीद है आपके अपने यूट्यूब चैनल Aao Sikhe with Aatika पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं kanhaiya lal kapoor ki halat-e-zindagi, ये कब पैदा हुए, कहाँ पैदा हुए और इन्होंने क्या लिखा। kanhaiya lal kapoor इनके जो उस्ताद थे, यानी ये kanhaiya lal kapoor जो थे ये पतरस बुखारी के शागिर्द थे, उनके स्टूडेंट थे। पतरस बुखारी जिस तरह पाकिस्तान में रहते थे, इन उनकी पैदाइश पाकिस्तान में हुई और ठीक उसी तरह kanhaiya lal kapoor की भी पैदाइश पाकिस्तान में ही हुई। लेकिन जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ तो ये पतरस बुखारी हिंदुस्तान नहीं आए, लेकिन kanhaiya lal kapoor Hindustan आ गए। तो kanhaiya lal kapoor ने क्या लिखा, अब इनके उस्ताद जो थे वो पतरस बुखारी थे, तो ये उन्हीं से मुतासिर हुए और इन्होंने भी इंशाइया लिखा। इंशाइया क्या होता है, जिस तरह इंग्लिश में एस्से होता है ठीक उसी तरह उर्दू में इंशाइया होता है। तो जो akhbaarbini है इसको लिखने वाले भी kanhaiya lal kapoor हैं। तो अगर आप Class10 में हैं तो ये क्वेश्चन आपको छः नंबर दिलाएगा। और इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट होगा, ये अब जो पूछा जाने लगा है आपसे ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन, तो उनके लिए भी कुछ चीज़ें अहम होंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। kanhaiya lal kapoor Urdu मिज़ाह निगारी में kanhaiya lal kapoor का नाम एक ख़ास मुकाम रखता है। 1910 ईस्वी को सूबा पंजाब के ज़िला लालपुर में पैदा हुए। जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे तो उनमें आपसे ये पूछा जा सकता है कि ये कब पैदा हुए, या पूछा जा सकता है कि ये कहाँ पैदा हुए kanhaiya lal kapoor, और या छोटी-छोटी चीज़ें पूछी जा सकती है कि ये क्या लिखते थे, तो ये इंशाइया लिखते थे। इनके वालिद पटवारी के ओहदे पर फाइज थे, यानी पटवारी किसे कहते हैं, जिसे लेखपाल बोलते हैं, वही पटवारी होते हैं। तो इनके वालिद जो थे वो पटवारी के ओहदे पर थे। इब्तिदाई तालीम यानी कि शुरुआती तालीम अपने गांव में हासिल करने के बाद लाहौर के सरकारी कॉलेज से अंग्रेज़ी में एमए किया। जितने भी आप अदीब को देखेंगे, शायर को देखेंगे, तो ज़्यादातर जो उनकी इब्तिदाई तालीम होती है वो गांव से करते हैं या जहां वो रहते हैं वहीं से करते हैं, लेकिन फिर आला तालीम के लिए वो कहीं अच्छे से कॉलेज में जाते हैं। तो इन्होंने अंग्रेज़ी में एमए किया और इसके बाद एक मुकामी कॉलेज में अंग्रेज़ी के उस्ताद मुकर्रर हुए। इन्होंने एमए अंग्रेज़ी से किया, उसके बाद जो उनके आसपास जहाँ ये रहते थे उसी के किसी कॉलेज में ये अंग्रेज़ी के उस्ताद बन गए। मुल्क के बंटवारे के बाद हिंदुस्तान चले आए और मोगा के सरकारी कॉलेज में प्रिंसिपल के ओहदे पर फायज़ हुए। यानी जब ये हिंदुस्तान आए, जब ये पाकिस्तान में थे तब ये मुकामी कॉलेज में उस्ताद थे, लेकिन जब ये हिंदुस्तान आए तो एक सरकारी कॉलेज में इनको प्रिंसिपल बनने का मौका मिला। kanhaiya lal kapoor इंतहाई ज़हीन थे। इंशा परदाज़ी का शौक़ उन्हें इब्तिदा से था। चूँकि वो पतरस बुखारी के शागिर्द थे इसलिए मिज़ाह निगारी में भी दखल रखते थे।
kanhaiya lal kapoor के मज़ामीन का पहला मजमुआ संग वहशत 1942 ईस्वी में मकतबा लाहौर से शाया हुआ। इसके अलावा शीशा व तीशा, जंग वरबाब और नरम गरम इनके ख़ास मजमुओं के नाम हैं। बड़े शहरों के हंगामों से दूर बेनियाजाना बसर करते थे, यानी ये किसी शहर में नहीं रहते थे बल्कि किसी गांव में, शहर के चकाचौंध से दूर किसी गांव में ये रहते थे। आखिरी उम्र में गालिब इंस्टीट्यूट ने गालिब अवार्ड अता करके कदरदानी का सबूत दिया, यानी जो kanhaiya lal kapoor थे इन्हों, इन्हों, इन्हें गालिब अवार्ड भी मिला। kanhaiya lal kapoor की तहरीर बज़ाहिर सीधी सादी मालूम होती है, लेकिन इनके लफ्ज़ों के पीछे तंज़ व मज़ाह की चाशनी मौजूद रहती है। रिटायर होने के बाद अपने बेटे के पास पूना चले आए थे, यानी पहले जब ये पढ़ा रहे थे, जब ये टीचर थे तो ये किसी गांव में रहते थे, लेकिन जब ये रिटायर हो गए तो अपने बेटे के पास पूना चले गए, यानी शहर में चले गए। यहीं से बरसों रोज़नामा हिंद समाचार के लिए मज़ाहिया कॉलम लिखते रहे, यानी जो रोज़ अखबार मिलता है वो अखबार में ये हिंद समाचार से जुड़ गए और वहाँ के लिए ये कॉलम लिखते रहे। 1980 ईस्वी में दिल का दौरा पड़ने से पूना में इंतकाल हुआ। तो इस तरह आज हम लोगों ने जाना kanhaiya lal kapoor ki halat-e-zindagi। I hope आपको पसंद आया हो और आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल हो। अगर पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करिए और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिए। और जो भी दोस्त आपके हाई स्कूल में हैं और उन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट उर्दू लिया हुआ है तो उन तक इसको शेयर भी कीजिए। और आपको ये वीडियो कैसी लगी अपना फीडबैक हमें कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइए। Thank you, हमेशा खुश रहिए।